हलो बचो तो बचो आईए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास कल हम लोगों ने यह प्रिविएस क्लास में हम लोगों ने बात की थी डायमेंशन्स की ठीक है कुछ 40 dimensions के आसपास या 35 dimensions के आसपास मैं आपको बता चुका हूँ मुझे उमीद है कि जितनी dimensions अभी तक मैंने आप लोगों को बता ही है वो आप लोगों को clear होंगी उनमें कोई परेशानी आप लोगों को नहीं होंगी आज की क्लास में हम एक बहुत ही शानदार टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं बिटा और इस टॉपिक का नाम है application of dimension हम dimension का application कहां कहां करेंगे मैं note point बना बना कर आप लोगों को questions कराऊंगा अब बहुत ध्यान से हरे question को समझेंगे और देखेंगे कि हम कैसे question में concept को apply कर रहे हैं ठीक है चलिए तो सबसे पहले हम लिखते हैं बिटा अपने topic का नाम topic है हमारे पास में application of dimension बिटा competition exam में काफी question मनते हैं यहां से और बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को देखना है topic है हमारे पास में application of dimension मैं note point बना बना कर आपको concept बताऊंगा देखो बिटा note point number 1 यह है सेम ध्यान लखेगा अगर हम दो quantities को आपस में add करते हैं या हम दो quantities को आपस में minus करते हैं ध्यान लखेगा अगर मैं दो quantities को आपस में add करता हूं या दो quantities को आपस में minus करता हूं माल लीजिए A plus B को जोड कर आ जाता है C और A minus B करके आ जाता है D ध्यान से तो बिटा जो dimension इसकी होगी बिल्कुल वही dimension इसकी होगी बिल्कुल वही dimension इसकी होगी यानि concept यह है कि अगर हम quantities को add करते हैं तो quantities को हम तभी add कर सकते हैं जब उनकी same dimension हो कैसी dimension हो same यानि force के अंदर भाया force को ही जोड सकते हैं ऐसा नहीं है कि force के अंदर mass को add कर देंगे या mass के अंदर length को add कर देंगे या length के अंदर time को add कर देंगे ऐसा बिल्कुल नहीं होगा same quantity में same quantity को ही जोड़ा जाता है सुनने में तो ये बात बड़ी आसान सी लगती है लेकिन question काफी बनते हैं इसके उपर तो आप लोग ध्यान लखेगा a plus b equal to c तो जो dimension इसकी होगी बिल्कुल वही dimension इसकी होगी और बिल्कुल वही dimension इसकी होगी बिल्कुल इसी तरीके से आप लोग नीचे आजाईए अगर मैं minus करता हूँ बिटा तो जो dimension इसकी होगी बिल्कुल वही dimension इसकी होगी बिल्कुल वही dimension इसकी होगी ऐसा होगा सिर्फ plus में और minus में यानि addition में और subtraction में और कहीं ऐसा बिल्कुल नहीं होगा तो दियान रखेगा आप लोग अगर आप add करेंगे तो तीनों की dimension सेम है और अगर आप minus करेंगे तब भी तीनों की dimension सेम है ये बात आपको बहुत अच्छे तरीके से बिटा याद रखनी है अब हम इसके उपर आपको पताते हैं example example number number one है हमारे पास में ये जैसे मैंने लिखा force is equal to small a plus small b अब आप देखो इधर क्या लिखा हुआ है force यहां क्या लिखा हुआ है a और यहां क्या लिखा हुआ है b अगर ये force है ना बिटा अगर ये force है और ये a और b के बीच में plus का sign है तो definitely ये जो a है ये भी force को ही represent करता है दिहान रखेगा और ये जो b है ना आपका ये भी बेटा force को ही represent करेगा ये भी आपका force को ही represent करेगा तो यहां से हम ये कह सकते हैं कि जो a की dimension होगी हमारी वो force की dimension के equal होगी और वो रहने वाली है mlt-2 similarly बिलकुल ये ही dimension रहेगी हमारी b की समझ रहे हो पिटा जो dimension a की होगी बिलकुल वो ही dimension b की होगी और दोनों की dimension हमारी force के equal होगी तो ये बात बड़ी important है जो आपको अच्छे तरीके से याद रखनी है जैसे हमारे पास में example number 2 कुछ ऐसे बना इदर लिखा हुआ है capital a यहां लिखा हुआ है small a यहां लिखा हुआ है small b और यहां लिखा हुआ है time अब देखो तुमें खुद बाखुद इस बात का पता लगा लेना है देखो यार ये क्या है हमारे पास में भहिया ये क्या है हमारे पास में यह अकेला है हमारे पास में time तो यार हम जानते हैं कि time के अंदर हम time को ही add कर सकते हैं तो definitely b b क्या होगा? b b होगा हमारा time a b क्या होगा? a b होगा हमारा time पूरा a का term हमारा time होगा और capital a b क्या होगा? capital a b होगा हमारा time So dimension of time is equal to capital T is equal to dimension of A is equal to dimension of B is equal to dimension of capital A यानि इस equation में जो dimension time की है वो ही B की है वो ही A की है और वो ही capital A की है क्योंकि हम quantities को add कर रहे हैं और मैंने जस्ट आपको अभी बताया कि add करते समय add करते समय dimensions हमारी कैसी रहती है same ठीक है जैसे आप लोग यह देखो बिटा हमारे पास में छोटा सा example और बना example number 3 यहां लिखा मैंने X यहां है मेरे पास में Y यहां है मेरे पास में B यहां है मेरे पास में Z और यहां है मेरे पास में C ये लिखाव का है दिख रहा है आप लोगों को और मैंने आपसे पूछ लिया कि भईया equation ये है ये जो X है ये length को represent करता है ये जो Y है ये भी length को represent करता है और ये जो Z है ये भी length को represent करता है ये भी length को दिखा रहा है ये भी length को दिखा रहा है और ये भी length को दिखा रहा है अब आप ध्यान से देखो Z और C के बीच में क्या है Z और C के बीच में क्या है यहाँ देखो ध्यान से Z और C के बीच में क्या है Z और C के बीच में है plus Z represent कर रहा है length को तो definitely C भी हमारा represent करेगा बेटा length को सो हम ये कह सकते हैं कि dimension of C is equal to dimension of Z और Z की जो dimension होगी हमारे पास में वो होगी L समझा रही ही बेटा बात जो dimension C की होगी बिल्कुल वो ही dimension Z की होगी और Z represent कर रहा है length को length की dimension होती है capital L तो आपको इस पूरी screen पर जो भी लिखा हुआ है न बेटा इससे सीखने के लिए आपको ये मिलता है अगर हम दो quantities को add करेंगे तो जो dimension इसकी होगी वो ही इसकी होगी अगर हम दो quantities को subtraction करेंगे तो जो dimension इसकी होगी वो ही इसकी होगी बात समझ में आई? कुछ basic example मैंने आपको बताए अब मैं example का level rise करूँगा और कुछ अच्छे example मैं आप लोगों को बताऊँगा पहले आप इसे note कर लीजिए फिर हम लोग आगे बात करेंगे ओके बिटा बात समझ में आ गई note कर लीजिएगा अच्छे से अब हम बढ़ते हैं आगे की तरफ और next note point की बात करते हैं level को हलका सा rise करते हैं ठीक है देखे example यह है x is equal to at plus bt square plus c बेटा यह है हमारे पास में problem x is equal to at plus bt square plus c what is the dimension of a, b and c आपको तीनों की dimension बतानी है कि a की dimension क्या होगी b की dimension क्या होगी और c की dimension क्या होगी कैसे करेंगी problem solve मैं आपको बताता हूँ left hand side में लिखा हुआ है x x की dimension होती है length यानि l ठीक है पेटा समझ में आरी बात तो यह भी पूरा यह पूरा हमारे पास में length है यह पूरा भी हमारे पास में length है और यह पूरा भी हमारे पास में length है यानि इसकी जो dimension रहेगी हमारे पास में वो भी l के equal रहेगी इसकी जो dimension रहेगी वो भी l के equal रहेगी और इसकी जो dimension रहेगी वो भी l के equal रहेगी सो हम यह कह सकते हैं कि जो dimension of 80 होगी dimension of 80 वो रहेगी l के equal dimension of 80 LK equal रहेगी हमें निकालनी है A की dimension तो ये T पहुँच जाएगा इधर ये बन जाएगा LT minus 1 A की dimension निकल गई LT minus 1 इसके बाद देखो जो BT square है इसकी dimension रहेगी LK equal BT square की जो dimension रहेगी बिटा वो भी रहेगी हमारी LK equal और यहां से B की जो value निकल कर आएगी वो आएगी L T square उदर चला जाएगा तो LT minus 2 बाद समझ में आ रहे है dimension of B is equal to LT minus 2 finally last condition जो हमारे बास में है यहां अकेला C है और ये length है तो हम लिख सकते हैं dimension of C is equal to dimension of L A की dimension है LT minus 1 अब याद करिए LT minus 1 किसके dimension होती है velocity की B की dimension है LT minus 2 यह किसके dimension होती है acceleration की समझा रही है बिटा बात तो यह condition हमारे पास में निकल कर आएगी एक example हमारे पास में हो गया है यह ऐसा question आप लोगों से पूछा जाएगा थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और next example की हम लोग बात करते हैं नेक्स कंडिशन है मेरे पास में यह एकस इस इकुल टू कैपिटल AV प्लस BZ प्लस C अपॉन T प्लस D देखो बिटा यह problem बनी है हमारे पास में बहुत बड़ा अच्छा कोशन है बहुत धियान से आप लोग देखेगा कैसे हम इस problem को बनाने वाले है आप यह देखो सबसे पहले कि यहां लिखा हुआ है X और X की जो dimension है वो होती है length अगर यह X है और इसकी dimension length है तो बिटा इसकी dimension भी होगी length समझ रहे हो इस पूरे की dimension भी होगी length समझ रहे हो और इस पूरे की dimension भी होगी length left side में लिखा हुआ है हमारे पास में x x की dimension है length तो इसके dimension भी होगी length इसके dimension भी होगी length और इसके dimension भी होगी length अब हम कैसे करेंगे तरह समझे धियान से so हमने लिखा dimension of x is equal to dimension of av देखो बिटा इसकी dimension भी length और इसकी पूरे की dimension भी length दोनों को हमने बराबर रख दिया हमें निकालनी है capital A की dimension तो हम लिखेंगे capital A is equal to देखो X की dimension क्या होगी L, velocity की dimension L T minus 1 और पहुँच गया नीचे L से L cancel out T minus 1 को उपर ले जाएंगे तो ये बन गया हमारे पास में T ये निकल गई हमारी A की dimension अब आते हैं हम दूसरे पर ये X और ये है BZ दोनों को बराबर रख देंगे हम लोग लिखेंगे dimension of X is equal to dimension of BZ दोनों की dimension सेम रहेगी अगर ये length है तो पक्का ये भी length होगा अब X की dimension क्या होती है length बी की dimension हमें निकालनी है Z की भी क्या होती है length length से length cancel out यानि B की कोई dimension नहीं है B हमारी dimension less है बेटा dimension less B है हमारी dimension less B की कोई dimension नहीं है देखो यहां cancel out हो गया अब आप यहां देखो student ये क्या है T बताईए क्या है T और ये क्या है D और दोनों की बीच में क्या है plus ये है time और ये है D इस पूरे की dimension तो length के बराबर है अगर ये भी ये time है और बीच में plus है तो इस D की dimension भी होगी हमारे पास में time ये जो D है ना बिट आपके पास में D इसकी dimension भी हो जाएगी हमारे पास में time यानि capital T के equal इसकी dimension भी हमारे पास में time यानि capital T के equal होगी ठीक है अब देखो आगे और कैसे solve परेंगे अच्छा इस पूरे की dimension क्या है length अब इस पूरे को देखो हम क्या लिख सकते हैं उपर क्या है c ये क्या है time ये भी क्या है time time plus time नीचे आएगा time और इसकी dimension है length के बराबर t को ले जाएगे इधर तो dimension of c is equal to lt लो बिटा a की dimension भी हमारी निकल गई b की dimension भी निकल गई d की dimension भी निकल गई और c की dimension भी निकल गई ऐसे हम problem को solve करेंगे अभी और example करेंगे चिंता मत करिए सब समझ में आ जाएगा पहले आप लोग इसे note करिए चलिए हुचो अब हम बात करते हैं आगे और देखेंगे next note point क्या आता है हमारे पास में थोड़ा सा और आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं कि next note point क्या आता है बिटा हमारे पास में condition यह है f यानि force is equal to capital A into x plus capital B into x square और यहाँ है capital C into time ठीक है यह दे रखिए बिटा हमें equation force is equal to ax plus bx square plus ct हमें बताना है what is the dimension of abc अब मुझे एक बात पताईए left side में क्या लिखा हुआ है left side में लिखा हुआ है force तो पक्का यह भी force है यह भी force है और यह भी हमारा force है तो हम क्या करेंगे बिटा first of all जब हम इसका answer बनाएंगे तो हम इसको सीधा force के बराबर रखेंगे force की dimension के बराबर रखेंगे dimension of ax is equal to dimension of force मैंने आपसे कहा ना कि left side में अगर force लिखा हुआ है ना तो यह सारी quantity हमारी force है अब हम कैसे करेंगे ज़रा यह देखो capital A की dimension हमें निकालनी है x पहुँच जाएगा force के अपॉन में force अपॉन x अब आप मुझे यह बताइए कि force की dimension क्या है mlt-2 और x की dimension क्या है l cancel out यह बन गई हमारी capital A की dimension similarly अब हम next वाला जोग है वो भी बिल्कुल वैसे ही करेंगे इस बार हम bx square को dimension of bx square को हम बरावर रखेंगे dimension of force के जो हमारी force की dimension है वो bx square की dimension के बरावर होगी तो बिटा देखो capital B की dimension यहां से क्या निकल कर आएगी capital B की dimension निकल कर आएगी force upon x square अब force की dimension क्या है हमारी force की dimension है ml2 mlt-2 x square की dimension क्या है l square यह इससे cancel out l से हमारा square cancel out हो गया और हमारी b की dimension निकल चुकी है dimension of b is equal to ml-1 t-2 this is the dimension of b उमीद है कि बाद समझाई होगी आप लोगों को और बिल्कुल similarly आप लोगों को करना है last point last point में आप क्या करेंगे आप रखेंगे dimension of force को dimension of ct के equal और यहां से c की जो dimension निकल कर आएगी वो आएगी force upon time करके यह आएगी हमारी c की dimension निकल कर force की dimension हो जाएगी m, l, t-2 और t की dimension upon में t रहेगी solve करेंगे वहां से हमारी c की dimension निकल जाएगी तो बिटा अच्छा question है कैसे हमने solve किया यह आप लोग अच्छे तरीके से ध्यान लखेंगे यह बहुत जरूरी है कि कैसे हमने concept इसके उपर apply किया है ठीके अब आते हैं हम लोग next problem में देखें next problem है हमारे पास में capital E is equal to a minus x square upon 4 into b यह हमें एक equation दे रखी है बिटा ध्यान से बिलकुल बड़ा अच्छा सवाल है और बहुत ध्यान से आप लोगों को करना है ठीक है equation है हमारे पास में capital E equal to a minus x square upon 4b हमें बताना है what is the dimension of a and b अब आप यह देखो यार कि यह जो capital a है और यह जो x square है इनके बीच में क्या है minus और जिनके बीच में minus या plus होता है उनकी dimension होती है same मैं आपको बता चुका हूँ so first of all हम लोग लिखेंगे dimension of a is equal to dimension of x square सबसे पहले हम यह लिखेंगे बिटा क्योंकि a और x square के बीच में minus का sign है तो इसी लिए इन दोनों की dimension है same अब आप जानते हो कि x का मतलब length से है यह जो x है आपके पास में यहाँ पर इस x का मतलब है length से और length की dimension होती है हमारे पास में l square लो भईया एक ही dimension निकल गई हमारे पास में l square अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि next result क्या है हमारे पास में तो भईया हम यह कह सकते हैं अब dimension of e यानि यह जो left side में लिखा हुआ है न पूरा e इस पूरे की dimension इधर वाले की dimension के बराबर होगी है upon 4 b बता होगी या नहीं होगी भई हमेशा अगर कोई formula आपके सामने लिखा हुआ है तो हमेशा left side की dimension right side की dimension के बराबर होनी चाहिए यह तो rule होता है अगर left side की dimension right side की dimension के बराबर नहीं होगी तो formula valid ही नहीं होगा हमारा बात समद में आ रही है आप लोगों को तो यह situation है हमारे पास में अब आप देखो बेटा capital E का मतलब है energy और energy की dimension है हमारे पास में यह ml2 t-2 ठीक है एक तो यहाँ capital A लिखा है एक यहाँ x square लिखा है एक बीच में minus लिखा है तो इनकी अलग-अलग dimension लेने की कोई ज़रूत नहीं है capital A की dimension क्या है L square और x square की भी L square तो इन में से कोई भी एक लेलो आप यानि उपर वाले portion की dimension हो जाएगी L square ठीक है पिटा अब यह जो 4 है यह तो number को represent करता है इसकी तो कोई dimension होती ही नहीं है upon में हो गया हमारे पास में B अब हम B की dimension निकालते हैं इससे यह cancel out और dimension of B हमारे सामने निकल कर आया M minus 1 L की power 0 T की power plus 2 यह निकल कर आया हमारे पास में M चला गया उधर M की power minus 1 L तो cancel out हो ही गया है और यह बन चुका है हमारे पास में T की power plus 2 this is the dimension of A और यह है हमारे पास में B की dimension धियान से करेंगे आप लोग solve कर लीजिये note down फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग चलो बेटा देखो आगे next point क्या है अपने पास में next point है अपने पास में आप लोगों को एक equation दे रखी है P का मतलब है pressure और यहां आपको दे रखा है A upon V square यहां आपको दे रखा है V minus के B और यहां आपको दे रखा है R T यह हमारे पास में एक equation है बिटा P plus A upon V square V minus के B is equal to R T हमें बताना है कि what is the dimension of A and what is the dimension of B A और B इन दोनों की dimension हम लोगों को बतानी है आईए देखते हैं बताते हैं सबसे पहले आप यह देखो मैं आपको बता देता हूँ कि कौन सी चीज किसे represent कर रही है P represent कर रहा है pressure को capital V represent कर रहा है volume को ठीक है बिटा T represent कर रहा है temperature को और R represent कर रहा है gas constant को हाला कि इन में से आधी चीज़ों की हमें जरूत नहीं पड़ेगी लेकिन फिर भी हमने आपको बता दिया तो अब आप यह देखो भाई सबसे पहले हम निकालते हैं A की dimension P क्या है pressure V क्या है volume और बीच में कहां का sign है plus हमने आपको पढ़ाया जब दो quantities के बीच में plus का sign होता है इसका मतलब यह है कि उन दोनों की dimension same है तो हम यहां लिख सकते हैं dimension of pressure is equal to dimension of A upon V square यह हम लिख सकते हैं बिटा मैंने आपको कई बार बता दिया है अब घबराना नहीं और बिलकुर आपको अच्छे तरीके से याद होना चाहिए P और A upon V square के बीच में plus का sign है इसका मतलब यह है कि इन दोनों की dimension same है हमें निकालनी है dimension of A हमें A की dimension निकालनी है सो A की dimension निकालने के लिए हम V square को ले गए इधर यह बन गया P V square समझा रही बिटा बात अब P का मतलब क्या है pressure जिसकी dimension आपको याद होनी चाहिए pressure की dimension है ML minus 1 T minus 2 V क्या है volume volume की dimension है L की power 3 का whole square बात समझ में आ रही यह बिटा सो dimension of A is equal to M L minus 1 T minus 2 L to the power 6 so dimension of A is equal to M यह L minus 1 यह L की power 6 तो यह हो गया हमारे पास में L की power 5 और यह है हमारे पास में T की power minus 2 तो बिटा निकल चुकी है हमारी A की dimension और A की dimension है ML की power 5 T की power minus 2 उमीद है कि बास समझ आई होगी अब हम निकालते हैं B की dimension आप जड़ा इस bracket को ध्यान से देखो इस bracket को V क्या है volume B क्या है constant B की dimension हमें बतानी है और बीच में काहें का sign है minus अब मैंने आप से कहा चाहे बीच में plus का sign हो या बीच में minus का sign हो उनकी dimension कैसी रहती है same तो हम क्या कह सकते हैं हम यह कह सकते है कि जो V की dimension होगी बिलकुल वही dimension होगी B की V और B की dimension same होगी so dimension of B is equal to volume की dimension होती है बिटा L की power 3 लो ऐसा यह निकल गई है हमारी B की dimension और यह निकल गई है हमारी A की dimension ऐसे हम problem को पनाने वाले हैं उमीद है कि आप लोगों को problem समझाई हो यह बहुत अच्छा question है ठीक है no doubt करिए आप लोग आईए बिटा अब हम discuss करते हैं next problem देखें next problem क्या है हमारे पास में बिटा next question है हमारे पास में capital E है energy समझे रहे हो उसके बाद यहां लिखा हुआ है capital A और साथ में लिखा हुआ है F square यानि force यहां है हमारे पास में capital B साथ में लिखा हुआ है T to the power 3 यहां लिखा हुआ है हमारे पास में C और यह लिखा हुआ है theta theta का मतलब होता है temperature theta का मतलब यहां temperature से है यह भी एक अच्छा question है दियान से करते हैं solve की कैसे बनाएंगे problem हमें बताना है कि capital A capital B और capital C की dimension क्या हुने वाली है हमारे सामने ठीक है तो बिटा यह देखते हैं कि कैसे करेंगे problem solve left side में लिखी हुई है energy और right side में लिखे हुए हैं यह 3 term तो हम क्या कह सकते हैं हम यह कह सकते हैं कि जो dimension energy की होगी बिल्कुल वही dimension होगी AF square की होगी या नहीं होगी बिल्कुल वही dimension AF square की होगी इन तीनों का जो sum है मतलब इसकी dimension भी है energy के पराबर इसकी dimension भी है energy के पराबर और इस पूरे की dimension भी है energy के पराबर तो यहां से capital A की जो value निकल कर आएगी हमारे पास में वो आएगी निकल कर बिटा E upon F square अब बताईए E की dimension क्या है आपके पास में ML2 T-2 force की dimension क्या है ML T-2 का whole square मैं चाहूंगा कि आप लोग इसे खुद solve करें और खुद solve करके यहां आप answer लिखेंगी क्या answer आएगा मैं चाहूंगा कि खुद solve करके answer लिखो कि क्या answer बनने वाला है इसका अब आते हैं B part में जो dimension energy की होगी बिलकुल वो ही dimension होगी हमारी B T to the power 3 की तो हम लिख सकते हैं dimension of B यह dimension का bracket है बेटा इस bracket को जरूर दिखाना यह dimension का symbolically representation है आप energy को divide कर दोगे T to the power 3 से energy की dimension क्या है आपके पास में ml2 T minus 2 और नीचे है हमारे पास में T to the power 3 यह लिख दिया मैंने T to the power 3 अब solve करके जो भी answer आएगा वो यहां mention करेंगे आप कि energy की dimension क्या होने वाली है okay finally अब आते हैं हम third point पर और third point पर हम लिखेंगे dimension of energy is equal to dimension of C theta तो पिटा यहां से जो C की dimension हमारे पास में निकल कर आएगी यहां से जो C की dimension हमारे पास में निकल कर आएगी वो आएगी energy upon theta ठीक है और मैंने आप से कहा कि यह जो theta है यह temperature को show कर रहा है temperature को so energy की dimension कितनी हो गई ml2 t-2 theta की dimension हो गई k theta temperature की dimension k होती है ठीक है solve करेंगे तो answer बन जाएगा ml2 t-2 k-1 यह बनेगा बिटाप का answer बाकी उपर के तो आप खुद से निकालें और देखें कि answer आएगे एक मैंने आप लोगों को बता दिया है तो यहां से हमारी capital A capital B और capital C t-0 की dimension find out हो गई है ऐसे हम dimension बनाने बाले हैं ठीक है करिए no down और level हलका सा बढ़ाते हैं level हलका सा और rise करते हैं और देखते हैं कि all dimension के questions हमारे सामने कैसे बनेंगे ठीक है जल्दी से no down कर लीजिए आप लोग बच्चो चलिए next बिटा हम बढ़ते हैं next question की तरफ देखो next problem है हमारे पास में force is equal to alpha into beta और यहां लिखा हुआ है e to the power minus के alpha x यह है हमारे पास में problem अच्छा question है कई बार IATJ के exam में पूछ लिया गया है एक दो बार aims में भी पूछा गया है तो आप लोगों को समझनी है problem को की भी कैसे solve करेंगे हम लोग सबसे पहले में थोड़ा सा आप लोगों को बताता हूँ यह दिख रहा है ना e आप लोगों को बेटा e इस e को हम लोग बोलते है exponential function exponential function exponential function और यह exponential function हमेशा dimension less होता है इसकी कोई dimension नहीं होती है यह हमेशा dimension less होता है यह exponential function है और यह हमेशा dimension less होता है इसकी कभी कोई dimension नहीं होती अब आपको करना क्या है मैं आपको यह बताता हूँ e की power में आपको क्या दिख रहा है e to the power में मुझे दिख रहा है alpha x दिख रहा है ना बिटा alpha x बस आपको एक छोटा सा काम करना है हमेशा जो भी e की power में आपको दिखाई देगा alpha x उस alpha x की dimension को आप 1 के equal रखेंगे उस alpha x की dimension को हमेशा आप 1 के equal रखेंगे तो अगर मैंने 1 के equal रखा तो alpha की value क्या बन गई यहां से 1 upon x x की dimension हो जाएगी l minus 1 तो alpha की dimension निकल गई मेरी l minus 1 यहां से कौन सा function है exponential function है कैसा होता है dimension less इसकी power भी क्या होती है dimension less इसलिए मैंने alpha x को 1 के बराबर रखा और alpha की dimension निकल गई है अब क्या करना है बिटा अब आप करेंगे चुकि यह पूरा function dimension less है तो इस पूरे function को हटा कर आप लिखोगे dimension of force is equal to dimension of alpha बीटा चुकि यह पूरा पूरा function exponential function है और dimension less है dimension less का मतलब है इसकी कोई dimension नहीं है यह constant की तरह है अगर यह constant की तरह है तो यह बिकार है हमारे लिए इसका कोई use नहीं है इसका कोई importance नहीं है तो मैंने उसे हटा दिया तो अब आप देखो बिटा force की dimension हो जाएगी हमारे पास में mlt-2 alpha की dimension है हमारे पास में l-1 और यहां है बीटा जो बीटा की dimension हमारी निकल कर आएगी वो क्या निकल कर आएगी l-1 इधर चला जाएगा बीटा की dimension हमारी निकल कर आएगी ml2 t की पावर माइनस 2 इस इस दाइमेंशन ओफ एलफा और यह है हमारी बीटा की dimension और यह है exponential function जो हमेशा dimensionless है इसकी जो भी power हो उसे रखना है 1 के equal और f को रखना है इलफा और बीटा के बरबर ठीक है solve कर यह मैं एक और example और बदाता हूँ आपको इसके उपर और clarity आजाएगी आपकी concept में ठीक है बीटा चलिए एक छोट आजा question और हम discuss करते हैं देखो बीटा next question क्या है हमारे पास में हमने लिखा force हमने यहां लिखा alpha beta upon gamma ठीक है यहां मैंने लिखा e to the power यहां मैंने लिखा e to the power minus के alpha x की whole power e to the power beta upon t यह लिखा भी टमेल है इस तरीकी की problem आती है आप लोगों को confuse करने के लिए इस तरीकी की problem आएगी लेकिन आपको बिलकुल नहीं घबराना है बहुत आसान condition है देखो यह जो पूरा जो मैं यह पूरा box मना रहा हूँ यह पूरा box आप लोगों का है बिटा dimension less यह पूरा box आपका dimension less है क्योंकि यह भी e का function है और यह भी e का function है अब हम क्या करेंगे यहां बताओ e की power में क्या लिखा है यहां e की power में लिखा है beta upon time और इसकी dimension को रखा हमने 1 के equal so beta की dimension निकल गई हमारी time के equal और time की dimension होती है capital T यह बन गई equation 1 हमारे पास में यह जो e की power में था इसे 1 के equal रखती है आमने चाहे कितना भी power बढ़ जाए कोई दिक्कत नहीं है जो भी e की power में हो चाहे plus हो या minus हो उसे 1 के equal रखती है अब आप यहाँ देखो बिटा यहाँ e की power में है alpha x so dimension of alpha x is equal to 1 dimension of alpha is equal to l minus 1 यह बन गई हमारी equation number 2 हमें beta की dimension भी मिल चुकी है हमें alpha की dimension भी मिल चुकी है हमें दोनों dimension यहाँ से मिल चुकी है बिटा अब हम निकालेंगे gamma की dimension कैसे आप लोगों को बस एक काम करना है क्योंकि यह पूरा box तो dimension less है सीधा आपको force को इसके बरावर रख देना है तो बिटा force हो गया हमारे पास में alpha beta upon gamma dimensionally आपस में equal हो गई है ठीक है so हम लिखेंगे dimension of gamma is equal to alpha beta upon force भही alpha की dimension है हमारे पास में l-1 beta की है t और force की dimension है mlt-2 solve करोगे तो यहां से आपकी gamma की dimension निकल जाएगी इस तरीके से हम problem को solve करेंगे तो जितना भी मैंने आज की class में आप लोगों को पढ़ाया है बिटा यह हमारा dimension का starting का application है जो मैं आपको बता रहा हूँ अभी थोड़ा सा समय all लगेगा थोड़े से समय का मतलब है कम से कम तीन class हमारी और लगेंगी dimension में और तीन class के बाद आप इस लाइक बन जाएंगे कि dimension की कोई भी problem किसी भी exam की problem आप solve कर सकते है आपका काम सिर्फ इतना है कि जितने questions मैंने आपको कराए है यह सभी repeat करके आप लोगों को मेरे पास में send करने है ओके student चलिए मिलते हैं आप लोगों से next class में